जब किसी का सौंदर्य, किसी का रूप, किसी का प्रेम आपके ऊपर इतना हावी हो जाए कि उसके अलावा दुनिया में आपको कुछ और ना दिखे और उसकी खूबसूरती के लिए चंद लाइनें आप लिखें, जैसे कि अनुकृति नहीं है जिसकी वो रूप तुमने पाया, उपमान सब उमड़कर उपमेय में समाया, और उसकी, उसकी का मतलब ऊपर वाले, उसकी कला की सचमुच अंतिम निखार हो तुम, और यदि कोई रूप की है सीमा तो उस सीमा के पार हो तुम। जब इस तरह की कल्पना आप करते हैं और इस तरह का प्रेम आपको हो जाता है, इस तरह का जीवन आपका सब कुछ किसी एक में दिखने लगता है, तब आप उसकी याद में ताजमहल बनवाते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं शाहजहां की, एक मुगल बादशाह शाहजहां जिसने इतिहास में अमर हो जाने जैसा मॉन्यूमेंट ताजमहल बनाया, जिसे देखने के लिए दुनिया के बहुत दूर दूर से लोग आते हैं। और ऐसी खूबसूरत इमारत अभी तक कोई बना नहीं पाया। क्या ऐसा बादशाह सिर्फ प्रेम में डूबा था, सिर्फ इमारतों के बनवाने में व्यस्त था, या फिर उसने मुगल साम्राज्य को बढ़ाया भी? ये तमाम प्रश्न हैं जो आपको जानना है और साथ में ये भी समझना है कि सर शाहजहां से किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं आईएएस की परीक्षाओं में, पीसीएस की परीक्षाओं में या किसी भी अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में। इन सभी बातों का जवाब आपको मिलेगा इस बहुत छोटे से वीडियो में। लास्ट तक देखिए, बने रहिए हमारे साथ और आइए आपको समझाते हैं कि क्या कैसे काम कर रहा था शाहजहां, किस प्रकार से वो आगे बढ़ा रहा था मुगल सल्तनत को। समझने से पहले मैं थोड़ा आपको क्रोनोलॉजी बता दूं कि पानीपत के पहले युद्ध से बाबर ने इब्राहिम लोदी को मार करके भारत में मुगल साम्राज्य की नींव डाली। उसके बाद हुमायूं और उसके बाद उसका बेटा अकबर और अकबर के बाद जहांगीर और उसके बाद शाहजहां। तो यदि बाबर से लेकर के और अकबर तक, जहांगीर तक आपने हमारी वीडियो नहीं देखे हैं तो GS FORUM एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप हमारी वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि शाहजहां किस तरीके से साम्राज्य विस्तार के लिए बिल्कुल दीवाना है। एक एक करके हम लोग सब कुछ समझेंगे, लेकिन उससे पहले शाहजहां के बारे में कुछ बेसिक बातें। सबसे पहले ये समझना है कि शाहजहां का रूलिंग पीरियड क्या है। तो 1627 में जहांगीर की मृत्यु होती है और उसके बाद शाहजहां बादशाह बनता है हिंदुस्तान का। और 1600 यहाँ पर उनसठ लिखा है, जबकि उनसठ नहीं, यहाँ पर एग्जैक्ट अंठावन लिख देते हैं, क्योंकि 58 ऑनवर्ड्स, क्योंकि राज्याभिषेक जो हुआ था औरंगजेब का वो दो बार हुआ था, लेकिन 1658 ऑनवर्ड्स औरंगजेब रूल करना शुरू कर देगा। ये बहुत ज़्यादा बीमार हो चुका था शाहजहां। तो देखेंगे जरा कि मुगलिया सल्तनत का जो एम्पायर दिखता है साथियों याद रहे कि जब बाबर आता है तो बाबर बहुत बड़ी टेरिटरी को एक्सपेंड नहीं करता है, दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों तक ही उसका नियंत्रण रहता है। यानी कि यदि मैं आपसे बात करूं कि 1530 तक का जो मुगल एम्पायर है, 1530 तक का, वो दिखाई देता है हमें कहां पर? वो दिखाई देता है हमें यहां से लेकर के और इधर ये जो लोकेशन है, ये 1530 तक का मुगल एम्पायर है। इसके बाद साथियों यदि हम लोग बात करें, ध्यान से समझेंगे आप मेरी बात को, तो आपको समझ में आएगा कि इसके बाद एक्सपेंशन शुरू होता है। 1605 का मतलब है कि अकबर, जिस समय अकबर की मृत्यु हो रही है उस समय आप देख सकते हैं कि मुगलिया सल्तनत यहां तक फैलती हुई नजर आ रही। और इसके बाद यदि मैं आपसे बात करूं तो आप समझ पा रहे होंगे कि इसके बाद जो औरंगजेब और शाहजहां हैं वो यहां तक इसको बढ़ाने का काम करते हैं। यानी कि शाहजहां भी दक्कन की तरफ लगातार बढ़ रहा था, बढ़ने का प्रयास लगातार कर रहा था। ये बात आपको समझना होगा। इससे आप ये तो समझ सकते हैं कि बाबर से लेकर के और औरंगजेब तक लगातार मुगलिया सल्तनत का विस्तार होता चला जा रहा है, जिसमें दक्षिण भारत में मुगलिया सल्तनत को बढ़ाने का जो अहम श्रेय है वो किसको जाता है? शाहजहां को और साथ में औरंगजेब को। हाँ, ये बात भी सच है कि दक्षिण भारत यानी दक्कन की तरफ बढ़ने के चक्कर में ही मुगलिया सल्तनत का खजाना, ट्रेजरी इतना कमजोर हो जाता है कि फिर इसको बिखरने से कोई रोक नहीं पाया। इसीलिए कभी भी मिलिट्री एक्सपीडिशन के चक्कर में आप अपना जो ट्रेजरी है उसको खाली कर दें, ये बुद्धिमानी नहीं होती है। इसीलिए युद्ध हमेशा सोच समझ के लड़े जाते हैं कि इस युद्ध में हमारा कितना फायदा और कितना नुकसान होगा। हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले शाहजहां के बारे में कुछ बेसिक बातें, जैसे कि इसका मूल नाम क्या था, तो इसका मूल नाम शिहाबुद्दीन था। One of the most important question, मूल नाम जो था वो शिहाबुद्दीन था। अकबर, अकबर ने इसको खुर्रम कहा था। खुर्रम का मतलब हमने आपको जहांगीर वाले लेक्चर में भी बताया, खुशी देने वाला, अकबर का नाती था। इसने स्वयं को इस्लाम का रक्षक भी घोषित किया था, आपको पता होना चाहिए ये बात, क्योंकि कट्टरवादी मुस्लिम शासकों में से एक था ये, याद रखिएगा इसको। इसने अपने आप को विश्व विजेता और विश्व भेदी भी कहा, और जहांगीर द्वारा अभागा भी इसको कहा गया था, जो कि विरोध भी किया था खुर्रम ने जहांगीर का, आपने जहांगीर वाले लेक्चर में पढ़ा, भाग्यहीन भी कहा इसको। ये सारे इसके टाइटल्स हैं, याद रखेंगे आप लोग। इसके बाद एक बहुत बड़ा मुद्दा ये उठता है कि सर मुगल काल का स्वर्ण युग, तो मुगल काल के स्वर्ण युग पर इतिहासकारों का अलग-अलग विचार है।
दो शब्द आते हैं, एक आता है मुगल काल का गोल्डन पीरियड और एक आता है मुगल काल में आर्किटेक्चर का गोल्डन पीरियड। तो यदि आर्किटेक्चर यानी वास्तुकला का गोल्डन पीरियड आपसे पूछा जाए तो Shahjahan, there is no doubt, यही आंसर होगा। लेकिन यदि मुगल काल का स्वर्ण युग पूछा जाए तो इसमें कुछ इतिहासकार अकबर के समय काल को स्वर्ण युग मानते हैं तो कुछ शाहजहां को मानते हैं। तो कौन क्या मानता है वो भी हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे। लेकिन आर्किटेक्चर को लेकर के यदि स्वर्ण युग पूछेगा तो डेफिनेटली आप आंसर शाहजहां करेंगे, और यदि पेंटिंग को लेकर के पूछेगा तो आप आंसर जहांगीर करेंगे। इसके बाद यदि हम बात करें तो पत्नी जो इसकी थी उसका नाम था, आप जानते हैं, अर्जुमंद बानो बेगम। क्या नाम था? अर्जुमंद बानो बेगम। अर्जुमंद बानो बेगम जो थी वो फारस के शासक की बेटी थी, हुसैन सफाई की, और इसको टाइटल मिली थी मलिकाए जमानी। मलिकाए जमानी को ही मुमताज की उपाधि भी दी गई, जो बहुत ही पॉपुलर हुई, जिसकी याद में शाहजहां ने ताजमहल बनवाया। तो ये परीक्षाओं में पूछा जाता है कि मुमताज का पूरा नाम क्या था, अर्जुमंद बानो बेगम और मलिकाए जमानी। हम बात करें यदि शिक्षक की तो मुल्ला कासिम, बेग तबरीजी, ये इसके शिक्षक थे। हकीम अली गिलानी से इसने चिकित्सा शास्त्र की शिक्षा भी प्राप्त की थी, यानी कि समझें यदि आप तो शाहजहां काफी ज्यादा पढ़ा लिखा था as comparison to Jahangir and as comparison to Akbar also. Akbar से तो बहुत ज्यादा, क्योंकि अकबर को तो अक्षर का ज्ञान ही नहीं हो रहा था। ठीक है, यदि हम लोग इसके अभियानों के बारे में बात करें तो आप ये समझिए, जैसा कि मैंने बताया कि दक्कन की तरफ अभियान और उधर सेंट्रल एशिया की तरफ अभियान। सेंट्रल एशिया इसलिए क्योंकि सेंट्रल एशिया में स्पेशली जो बल्ख है, बदख्शां है, काबुल है, कांधार है, ये लोकेशन चाहिए होगी क्योंकि बफर स्टेट बनाएंगे, सेंट्रल एशिया से आने वाले अटैक को रोकेंगे, हिंदुस्तान को सिक्योर करेंगे। कोई भी समझदार शासक ऐसा ही करेगा। तो आप देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप देखिए अहमदनगर विजय, ईयर ही पूछा जाता है आपसे, तो 1633 में अहमदनगर लोकेशन आपको दिखाई दे रही है। ये भारत के मैप में ये बॉम्बे है और बॉम्बे के एडजेसेंट इधर आपको अहमदनगर की लोकेशन दिखाई दे रही है। बीजापुर व गोलकुंडा बहुत महत्वपूर्ण, यहाँ पर ट्रीटी करता है बीजापुर और गोलकुंडा के साथ, तो ये गोलकुंडा की लोकेशन है। ये बिदार आप देख रहे हैं, ये बीजापुर है, ये विजयनगर एम्पायर। तो सारे लोकेशंस आपको क्लियर होना चाहिए, मैप समझना बहुत आवश्यक है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि शाहजहां किस तरीके से दक्कन की तरफ बढ़ रहा है। 1634 में ग्रेटर तिब्बत और 1637 में बाल्टिस्तान, इस पर भी शाहजहां ने ट्रीटी करके यहां पर अपने मिशन करके स्टैब्लिश करने की पूरी कोशिश की।
थोड़ा सा मैं आप लोगों को मैप में और क्लियर करूं, जो मुगल एम्पायर है अकबर का, वो यहां तक तो फैला हुआ है, बंगाल की खाड़ी तक अकबर पहुंच चुका है, इधर गुजरात तक पहुंच चुका है, वो सब आप देखते हैं। जहांगीर के टाइम में हमने खास एक्सपेंशन आपको नहीं दिखा दिखाया, लेकिन शाहजहां के टाइम पर आप देखेंगे कि अब वो बढ़ रहा है किस तरफ, अहमदनगर, बिदार, गोलकुंडा, बीजापुर, यानी कि दक्षिण को जीत लेने की जो चाहत है वो शाहजहां के मन में एकदम मचल रही है। और इसमें अच्छा खासा मिलिट्री एक्सपीडिशन लॉस भी हो रहा है, रेवेन्यू लॉस हो रहा है, ट्रेजरी पर बहुत ज्यादा असर है, लेकिन फिर भी किसी चीज को पा लेने की आकांक्षा जो है वो बढ़ती जा रही है। ये होना चाहिए। जब आप जब आप एक ऐसे शासक होते हैं कि आपको जो चाहिए वो चाहिए ही चाहिए, तो ऐसे में आप यह नहीं देखते हैं कि आपका कितना नुकसान हो रहा है। हालांकि कई बार एम्बिशन ओवर एम्बिशन में बदलने लगता है इसी कंडीशन में। इसीलिए यदि आप एक समझदार शासक हैं तो अपना वार एनालिसिस जरूर करेंगे कि कितना नुकसान हो रहा है। आगे जब बढ़ते हैं हम लोग तो समझते हैं 1646 आते आते शाहजहां मध्य एशिया की तरफ अपने अभियान को चलाना शुरू कर देता है। बदख्शां और बल्ख के साथ शाहजहां चाह रहा था कि मैत्रीपूर्ण संबंध बने, इसलिए मैत्रीपूर्ण संबंध बने कि यदि बदख्शां और बल्ख के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध बनेंगे तो उधर से होने वाले आक्रमण पर हमें एक बफर स्टेट मिलेगा जो हमारी तरफ से उनको रोकने की कोशिश करेगा। ये खास समझदारी होती है जब भी कोई शासक अपने अपने सराउंडिंग में अपनी सिक्योरिटीज बनाना चाहता है। लोकेशन मैं आपको दिखाता हूं, ये तजिकिस्तान, ये तुर्कमेनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये है काबुल, और काबुल से इधर आप देख सकते हैं ये लोकेशन है बल्ख की। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि सेंट्रल एशिया की तरफ से जो भी इन्वेजन होंगे उनको वहीं पर रोकने के लिए बल्ख और बदख्शां के साथ मैत्रीपूर्ण रिलेशन होना अत्यंत आवश्यक है। ठीक है, आफ्टर दैट ये हो गया मिशन इसका अभियान। शाहजहां की धार्मिक नीतियों से भी सवाल आपकी परीक्षा में आता है। तो सबसे पहले तो आप ये समझेंगे कि जो शाहजहां था वो एक कट्टर मुस्लिम शासक था। तो इसके बारे में पढ़ते समय आप अपने इमोशंस को उस रेफरेंस में जाके समझ कंट्रोल करिएगा, उसके अपने कारण थे। जैसे आप पढ़ेंगे कि 1633 में इसने मंदिर निर्माण पर रोक लगा दी। वजह यह थी कि इन मुस्लिम शासकों का मेजर ऑब्जेक्टिव ये था कि अधिक से अधिक लोग इस्लाम को स्वीकार करें, और यदि आप मंदिर बनाते जाएंगे तो सनातन बढ़ता जाएगा, और ये इनको पसंद नहीं था। इसलिए जो कट्टर मुस्लिम शासक थे उन्होंने मंदिरों के निर्माण पर रोक लगाया, कई बार मंदिरों को तुड़वाया। इतिहास आप पढ़ते हैं तो देखिए जरा, हिंदुओं को मुसलमान बनाने के लिए एक अलग विभाग बना दिया, यानी कि जो हिंदू मुसलमान बनना चाहते हैं और उनको मोटिवेट भी किया जाता था कि आपको मुसलमान क्यों बनना चाहिए, इसके लिए पूरा इसने एक डिपार्टमेंट बना दिया।
सोलह में मंदिरों के निर्माण पर रोक लगा दी। यह एक इस्लामिक कट्टरवादी मुस्लिम शासक था। हाँ, एक बात जरूर यदि कथन में आ जाए, स्टेटमेंट के अंदर आ जाए कि शाहजहां की नीतियां हिंदू विरोधी थीं, तो आंसर होगा नहीं, हिंदू विरोधी नीतियां नहीं थी, प्रो इस्लामिक थी। अंतर समझना, हिंदुइज्म का विरोध नहीं, प्रो इस्लाम यानी इस्लाम को बढ़ावा देना है। स्टेटमेंट के अंदर आपको ये बात समझनी होगी। इसके कई और मायने हैं, लेकिन जब आप मुख्य परीक्षा के जवाब लिखते हैं तो आपको ये सब पॉइंट्स ध्यान में रखना होता है, ठीक है। इसके बाद यदि और आप समझ लें शाहजहां के काल को, तो मैंने आपसे शुरू में कहा कि शाहजहां का जो टाइम पीरियड है ये मुगल काल का स्वर्ण युग माना जाता है। हमने आपसे कहा कि इस बात पर इतिहासकारों का अलग अलग विचार है, उनका मतभेद अलग अलग है। क्या है अलग अलग? जैसे एल्फिंस्टन है, मोरलैंड है, खफी खान है, राज भारमल है, ट्रेवर्नियर है। इन इतिहासकारों का कहना है कि ये जो शाहजहां का टाइम पीरियड है ये मुगल काल का स्वर्ण काल है। और जो कहते हैं कि नहीं है स्वर्ण काल, वो कौन है? वो इतिहासकार हैं, स्मिथ है, एडवर्ड है, गैरेट है, विलियम फॉर्स्टर्स है, ये सारे कहते हैं कि नहीं है। लेन पूल क्या कहता है? लेन पूल कहता है कि अकबर का शासनकाल जो है वो स्वर्ण काल है, किसका? मुगलिया सल्तनत का। तो साथियों ये जो बात हुई, ये कुल बात हुई अभी तक जो आपने देखा वो शाहजहां से संबंधित, और शाहजहां से संबंधित का मतलब ये हो गया कि शाहजहां शासन में कब आया। बीबी के बारे में हमने बताया कुल चौदह बच्चे थे, सात जिंदा रहे और सात की मृत्यु हो गई। उसी में से दो नाम आपके लिए काफी अहम हैं, जिसमें से एक है दारा शिकोह जो कि बड़ा बेटा, और दूसरा है औरंगजेब। उसके बाद आप जानते हैं कि मुगलिया सल्तनत में बादशाह वही बनेगा जो बड़ा बेटा होगा, वंशानुगत था, बादशाह का पद वंशानुगत था। लेकिन औरंगजेब शाहजहां के बीमार होने पर बादशाह बनने के लिए तड़प रहा है, बेचैन है, और इसी वजह से दारा शिकोह के साथ उसके युद्ध शुरू होंगे, जिसे हम लोग कहते हैं उत्तराधिकार का युद्ध, वॉर ऑफ सक्सेशन। और तलवार की दम पर औरंगजेब दारा शिकोह को हरा करके बादशाहत प्राप्त करेगा औरंगजेब के बाद। और एक बार फिर कोई ऐसा शासक आएगा जो इतिहास में अकबर के बाद सबसे लंबे समय तक रूल करेगा, जो ताकतवर शासक होगा। यानी कि सोलह सौ अट्ठावन में शाहजहां के बाद रूल करना शुरू करेगा औरंगजेब और 1707 तक चलेगा, लगभग उनचास वर्षों का शासन होगा और एक कट्टर इस्लामिक शासक के रूप में वो भी आएगा और दक्षिण भारत के मिशन को बहुत तेजी से एक्सपेंड करेगा। और इसी समय आपको पढ़ाएंगे जब हम एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन जब पढ़ाएंगे मुगलिया सल्तनत का, तो वहां पर आप पढ़ेंगे कि किस प्रकार से जो मिलिट्री व्यवस्था थी पूरी, जो मिलिट्री व्यवस्था थी वो लगातार मनसबदारी प्रणाली बढ़ती चली जा रही थी, जो कि बैकबोन थी एडमिनिस्ट्रेशन का, और वही आगे चल करके मुगल सल्तनत के टूटने का कारण भी बनेगी। तो जो मॉन्यूमेंट्स बनवाया शाहजहां ने, जैसे कि ताजमहल बनवाया, दिल्ली का लाल किला बनवाया, आगरे के किले में जो इसने कंस्ट्रक्शन कराए, शाहजहानाबाद जो नगर ही बनवाया, ये सारा आपको आर्ट एंड कल्चर का जो हमारा आर्किटेक्चर वाला पार्ट है उसमें मिलेगा पढ़ने को। और जो मनसबदारी व्यवस्था में आपको बढ़त देखने को मिलेगी या लैंड रेवेन्यू सिस्टम में, वो आपको सारा मिलेगा हमारे जो मुगल एडमिनिस्ट्रेशन की क्लास होगी उसके अंदर। तो यदि आपको मेरी बातें समझ में आ रही हैं तो ज़रूर हमारे साथ आप बने रहें। आपको वो बेहतर से बेहतर फैक्ट निकाल करके दिए जाएंगे जो आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। GS FORUM को ढेर सारा प्यार देने के लिए, सम्मान देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।